स्टूडेंट्स, चलिए आज हम बीएसटी का एट्थ चैप्टर जो कि है CONTROLLING यानी नियंत्रण, उसको स्टार्ट करेंगे। जितने भी मैनेजरियल फंक्शन या मैनेजमेंट के फंक्शन या प्रबंधक के कार्य हमने पढ़े, उन पाँचों कार्यों में से हमने चार कार्यों को पूरा कर लिया है या पूरी तरह समझ लिया है। आज हम प्रबंध का अंतिम कार्य या अंतिम मुख्य कार्य उसको डिटेल से पढ़ेंगे या उसको समझेंगे। नियंत्रण। नियंत्रण आपने कहाँ देखा है बच्चों? नियंत्रण आपने सबसे पहले क्रिकेट मैच में देखा होगा, जब आपके जो विशेष खिलाड़ी अपने नियंत्रण से कैच पकड़ते हैं उस समय। साथ ही साथ आपने कठपुतली के डांस में उस, अ, अदाकारा को देखा होगा जो अपनी उंगलियों पर नियंत्रण रखकर उन कठपुतलियों को उस गाने की बोल के हिसाब से चलाती है। इसके अलावा भी आपने कई जगह नियंत्रण का अनुभव किया होगा, जैसे कि आपकी कक्षा में, आपके खुद के घर में और विभिन्न स्थलों पर। ये ऐसे कई स्थानों पर जाते हैं, ऑफिस, कार्यालय में, वहाँ पे भी निर्देश रहते हैं और आप उन निर्देशों का पालन करते हैं। मतलब उन आ-, आदेश के अधिकारी जिन्होंने आपको आदेश दिए हैं, आप उनके अंडर कंट्रोल रहते हैं या उनके नियंत्रण के अंदर रहते हैं। तो इस तरीके से आपने नियंत्रण के कॉन्सेप्ट को समझा, वो भी गैर व्यावसायिक रूप में। आइए अब हम इसको व्यावसायिक रूप से समझते हैं कि नियंत्रण होता क्या है। जब मैनेजमेंट के चार फंक्शन हमने जो पढ़े हैं, उनको पूरा करने के बाद जो अंतिम मुख्य कार्य आता है वो नियंत्रण। ये जो नियंत्रण होता है, प्रबंध का जो पहला फेज या पहला मुख्य कार्य है प्लानिंग यानी नियोजन, उससे कोरिलेटेड होता है, क्योंकि प्लानिंग शुरू हुई भविष्य के लिए कि भविष्य में हमें क्या कार्य करने हैं। उसके बाद बाकी के कार्यों का पालन किया गया, अंतिम में कार्य क्या आया, नियंत्रण का। अब भविष्य के लिए जो प्लानिंग या नियोजन की गई थी, क्या उसी अनुरूप कार्य पूरा हुआ या उसी गति में चल रहा है, या कोई समस्याएँ आ रही हैं तो वो समस्याएँ क्या है और उसको किस तरीके से हल किया जाए। ये सभी कार्य जो है नियंत्रण के अंदर आते हैं। सभी व्यावसायिक संस्थाएँ यह चाहती हैं कि जिस उद्देश्य के लिए उन्होंने प्लानिंग या नियोजन की थी, उन प्लानिंग्स को वो फिर से क्या करें, एनालाइज करें, उनको जाने, उनको परखें, उनको ऑब्जर्व करें। क्या वह कार्य जिस गति से चलना चाहिए था वह चला, और क्या उनका जो ऑब्जेक्टिव या उद्देश्य था क्या वो उसी गति से प्राप्त हो रहा है या उसकी ओर अग्रसर है, या कुछ समस्याएँ हैं तो वो क्या है। यहाँ पे सारी चीज़ें अंडर CONTROLLING ही आती है या नियंत्रण के अंदर ही आती है।
हम नियंत्रण को एक और तरीके से परिभाषित कर सकते हैं कि जो नियंत्रण होता है वह प्रबंध में वही मुख्य स्थान रखता है जो कि आपके शरीर में आपका मस्तिष्क रखता है। जिस तरह आपका मस्तिष्क जो है आपके शरीर को कंट्रोल या नियंत्रित करता है, उसी तरह क्या होता है, नियंत्रण प्रबंध के सभी गतिविधियों को नियंत्रित करता है। अब जैसे कि आपकी क्लास टीचर ने आपको कहा कि बच्चों आप अपने कॉपी में लिखिए, आदेश आया आपकी टीचर की तरफ से, किसने लिया? आपके मस्तिष्क ने लिया वो आदेश कानों के द्वारा, और आप क्या है अब अपने मस्तिष्क का आदेश पालन करेंगे और आपके हाथ स्वयं उठेंगे और आप अपनी कॉपी में लिखना शुरू करेंगे। तो आपका मस्तिष्क क्या कर रहा है, आपके अदर बॉडी पार्ट्स यानी शरीर के अन्य अंगों पर अपना कंट्रोल रख रहा है, हम ये कह सकते हैं। तो ये था नियंत्रण का कॉन्सेप्ट और उसकी मीनिंग। आइए अब हम इसकी कुछ परिभाषाओं को जानते हैं। नियंत्रण की पहली परिभाषा जो कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, यह परिभाषा जो है फिलिप कोटलर द्वारा दी गई है। उनके अनुसार नियंत्रण वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा वास्तविक परिणामों को इच्छित परिणामों से निकट लाने में प्रयास किए जाते हैं। दूसरी परिभाषा कुछ इस प्रकार है जो कि सर जॉर्ज आर टेरी ने दी है। उनके अनुसार नियंत्रण का अर्थ यह निर्धारित करना है कि क्या किया जा रहा है, अर्थात निष्पादन का मूल्यांकन करना और यदि आवश्यक हो तो सुधारात्मक कदम उठाना जिससे निष्पादन योजनाओं के अनुसार हो सके। तो जैसे कि मैंने आपको कॉन्सेप्ट में समझाया कि नियोजन के समय जो हमने नियोजन किया था, जो भी हमने ऑब्जेक्टिव्स को पाने के लिए प्लानिंग की थी, उस प्लानिंग के अनुसार प्रॉपर वर्क हो रहा है कि नहीं, उस वर्क यानी कार्य को प्रॉपर गति में, सही गति में किया जा रहा है कि नहीं, और वह सही समय पे पूरी हो पाएगी कि नहीं, उसमें कुछ समस्याएँ आ रही हैं तो वो क्या दूर हो गई हैं या उनके लिए सॉल्यूशंस की आवश्यकता है, और उनके बीच जो अंतर आता है, मतलब जो उद्देश्य प्राप्ति के लिए हमने प्लानिंग की थी और पूरा कार्य समाप्त होने पर जो उद्देश्य प्राप्त हुआ है, उन दोनों के बीच में जो अंतर आता है जिसे इंग्लिश में डेविएशन कहते हैं, वह अंतर को किस तरीके से दूर किया जा सके। ये जो अंतर होता है बच्चों, ये जो होता है धनात्मक भी हो सकता है, ऋणात्मक भी हो सकता है। अब आप बोर्ड में देख रहे हैं, मैं इसे इस तरह समझाऊंगी। ये जो डेविएशन कह रही हूँ मैं, जो डेविएशन किस तरह धनात्मक हो सकता है, ऋणात्मक हो सकता है या शून्य हो सकता है, ये हम देखते हैं। मान लीजिए किसी प्रोडक्शन डिपार्टमेंट ने इस साल क्या सोचा कि 10 टन जो भी उनका प्रोडक्ट है उसको क्या करेंगे, प्रोडक्शन करेंगे और उसका सेल करेंगे। हुआ यूं कि उस प्रोडक्शन डिपार्टमेंट ने मान लीजिए छः ही टन प्रोडक्शन भी किया और सेल भी किया। तो यहाँ कितने का डेविएशन आया? Ten minus six is equals to four मतलब विचलन, डेविएशन मतलब विचलन जो हुआ कितने का हुआ? चार का हुआ, चार टन का। उसी प्रकार हम दूसरा उदाहरण देखते हैं। इसी दस की जगह जो दस उन्होंने माना था, उन्होंने दस का दस पूरा का पूरा प्रोडक्शन भी किया और सेल भी किया। तो इसमें कितने का डेविएशन आया? ज़ीरो का डेविएशन आया। हम इसी तरह तीसरा उदाहरण देखते हैं यहाँ पर। अगर 10 टन प्रोडक्शन और 10 टन की जो सेल है उसका उन्होंने एक ऑब्जेक्टिव डिसाइड किया था, तो उन्होंने क्या किया, अब उसके 10 टन, टन की जगह 12 टन उत्पादन कर दिया है और उन 12 टनों का क्या कर दिया है, सेल भी कर दिया है। तो यहाँ प्लस टू टेन डेविएशन आया, यानी क्या हुआ, या विचलन कितना हुआ, प्लस टू टेन। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं धनात्मक विचलन, शून्य विचलन और ऋणात्मक विचलन। इन तीनों विचलनों का अध्ययन करके एक अच्छा बिजनेसमैन या एक प्रबंधक क्या कर सकता है, अपने कार्य को और अधिक अच्छी तरीके से सुधार सकता है। बच्चों, अब आपने परिभाषा समझ ली, कॉन्सेप्ट समझ ली नियंत्रण की। आइए अब हम उसकी कुछ विशेषताओं या प्रकृति की ओर चलते हैं। इसकी पहली विशेषता कहती है कि जो नियंत्रण है प्रबंध का एक आधारभूत कार्य है। Controlling is a fundamental management function. अभी तक आपने कौन-कौन से मैनेजमेंट फंक्शन पढ़े? यस, प्लानिंग पढ़ा आपने, ऑर्गेनाइजिंग पढ़ा, स्टाफिंग पढ़ा, डायरेक्टिंग पढ़ा। अब इसके बाद क्या पढ़ रहे हैं आप? CONTROLLING पढ़ रहे हैं। तो यह क्या है? यह इस पूरे पांचों फंक्शन का कह रहा आधारभूत फंक्शन है। क्योंकि क्या हुआ, प्लानिंग में नियोजन हुआ भविष्य के लिए कितना ऑब्जेक्टिव करना है, उसके लिए ऑर्गेनाइजेशन डिसाइड हुआ। फिर वहाँ पे क्या हुआ, ऑर्गेनाइजेशन में क्या किया हमने, पोस्ट डिसाइड किए। फिर वहाँ पे स्टाफिंग हुई, स्टाफिंग मतलब पद, रिक्त पद थे उनको भरे, उनको डायरेक्शन दिया किस तरीके से काम करना है। अब वो कार्य कितना अच्छे तरीके से हुआ है उसका मूल्यांकन करेंगे CONTROLLING फेज में। इसीलिए इसे क्या कहा जाता है, एक आधारभूत कार्य कहा जाता है या एक फंडामेंटल मैनेजमेंट फंक्शन कहा जाता है। दूसरा जो विशेषता है वो कुछ इस प्रकार है। दूसरी विशेषता कहती है कि यह सर्वव्यापक कार्य है या परवेसिव फंक्शन है। जो नियंत्रण होता है वो पूरे ऑर्गेनाइजेशन में होता है, ठीक है, किसी ऑर्गेनाइजेशन के किसी एक विभाग में नहीं होता। हर तरफ नियंत्रण होना ज़रूरी है और हर विभाग में नियंत्रण चलता है, जैसे कि मैनेजमेंट के दूसरे फंक्शन या दूसरे कार्य होते थे।
अब उसके बाद तीसरा बिंदु या तीसरी विशेषता क्या कहती है कि यह नियंत्रण एक निरंतर चलने वाली क्रिया है। It is a continuous process. नियंत्रण क्या है? एक चलने वाली, नियंत्रण जो है एक कंटिन्यूअस चलने वाली प्रक्रिया है या एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। इसमें क्या होगा कि जो नियंत्रण है वह कार्य जब अंतिम रूप में चला गया है तब भी नियंत्रण का कार्य इंपॉर्टेंट है। और कार्य का धनात्मक साइड देखें कि जब प्लानिंग की गई थी क्या वो सही हुई, वहाँ पर भी ऑब्जर्वेशन रखना या उसको ध्यान देना, वहाँ पे भी नियंत्रण का काम आता है। तो यह पूरी स्थितियों में या हम कह सकते हैं सभी स्थितियों में नियंत्रण क्या होता है, एक कंटिन्यूअस प्रोसेस होता है। चौथा बिंदु कहता है कि जो नियंत्रण है वह प्रबंधकीय प्रक्रिया का आरंभ व अंत दोनों है। It is both the beginning and the end of the process. जैसे कि मैंने आपको बताया कि कंटिन्यूअस प्रोसेस में कि यह एक प्रबंधकीय प्रक्रिया का आरंभ भी होता है और अंत भी होता है। आरंभ कैसे होगा? जब हमने प्लानिंग की तो क्या थी वो? फ्यूचर ओरिएंटेड, मतलब भविष्य के बारे में सोच के गए, ठीक है। नियंत्रण क्या हुआ? नियंत्रण क्या हुआ? लास्ट में जो वर्तमान में हमने ऑब्जेक्टिव्स पाए या रिजल्ट्स पाए उसको क्या किए, वो भविष्य पे। अब ये शुरू में किस तरह काम आएगी? नियंत्रण शुरू में इस तरह काम आएगी कि जो पहले प्लान किया गया था उन प्लानिंग में समय के अनुसार जो व्यावसायिक वातावरण में चेंजेस आ रहे हैं उन चेंजेस को डालना या उन चेंजेस को वहाँ पे एक्सेप्ट करवाना लोगों से कि आपको काम करना है, लेकिन आपके लिए जो पॉलिसीज़ बनाई गई थी या कार्य करने की विधियाँ डिसाइड की गई थी उन विधियों में या उन पद्धतियों में निम्न प्रकार के अंतर आ गए हैं, वो बताना। तो ये शुरू का बात, शुरू की बात हुई या आरंभ की बात हुई। अब अंतिम में जैसे मैंने आपको बताया कि जो रिजल्ट एक्सपेक्टेड था कि हम इतना टन माल हमें प्राप्त होगा या प्रोडक्शन करेंगे, और जो रिजल्ट ऑकर हुआ है या प्राप्त हुआ है कि इतना टन माल हमें प्राप्त हुआ है, उन दोनों के बीच क्या करना है, डेविएशन को देखना है या डेविएशन का या विचलन का पता लगाना है। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं जो नियंत्रण है वह प्रबंधकीय प्रक्रिया का आरंभ व अंत दोनों है। पांचवा जो विशेषता है, पांचवी, वो इस प्रकार है कि नियंत्रण परिणामों से संबंधित है। Controlling is related to to results. मैंने आपको कैसे बताया कि ये विचलनों के को देखता है। विचलन मतलब जो हमने एंड रिजल्ट देखा, अंतिम जो आया रिजल्ट हमारे पास, उसी तरह के हमने क्या एक्सपेक्ट किया था कि हमको इतना रिजल्ट मिलना चाहिए क्वांटिटेटिव बेसिस पे, ठीक है। उन दोनों रिजल्ट का हमने क्या किया, विचलन या डेविएशन निकाला। तो ये किससे ओरिएंटेड हो गया, रिजल्ट ओरिएंटेड हो गया। ये पूरी तरीके से परिणामों से संबंधित हो गया। इसे ही हम कहते हैं रिजल्ट ओरिएंटेड या परिणामों से संबंधित होना। तो CONTROLLING क्या हुआ, पूरी तरीके से परिणामों से संबंधित हो गया।
उसके बाद बात आती है नियंत्रण वर्तमान एवं भविष्य को देखता है, लुकिंग प्रेजेंट एंड फ्यूचर। कैसे देखते हैं? प्रेजेंट में जो भी बिजनेस एनवायरनमेंट में चेंजेस आए हैं, वर्तमान में जो भी बिजनेस के या हम कह सकते हैं व्यावसायिक वातावरण में जो भी परिवर्तन आए हैं, उन परिवर्तनों को अपने कार्य की गतिविधियों में लाना तथा उन चेंजेस के माध्यम से क्या करना, अपने फ्यूचर के लिए जो ऑब्जेक्टिव डिसाइडेड है उसको प्राप्त करना। इससे यह कह सकते हैं कि जो नियंत्रण होता है वो वर्तमान और भविष्य दोनों को देखता है। इसके बाद बात करते हैं नियंत्रण सुधारात्मक कार्यवाही है, रिफॉर्मेटिव एक्शन। कैसे है? जो हमने रिजल्ट माना था कि ये आना चाहिए, अब जो रिजल्ट आया है उन दोनों के बीच अंतर निकाला। अब उन दोनों के बीच अंतर निकालने पर क्या प्राप्त हुआ? एक अंतर प्राप्त हुआ। मान लीजिए हमारा जो रिजल्ट था वो जो एक्सपेक्ट किया था कि इतना होना चाहिए उससे कम हुआ, तब वो क्यों हुआ, उसका कारण क्या है, उसके लिए जिम्मेदार व्यक्ति कौन है, उसके लिए क्या सुधार कार्य किए जा सकते हैं और उसके लिए क्या सॉल्यूशंस हो सकते हैं कि दोबारा जो है ये इस तरह के कार्य ना हो, ये इस तरह का नुकसान ना हो। तो इससे हम कह सकते हैं कि इसमें सुधारात्मक कार्यवाही की जाती है। आठवां बिंदु या आठवीं विशेषता कुछ इस प्रकार है, नियंत्रण का आधार नियोजन है। क्या होता है? नियंत्रण जो है प्लानिंग बेस्ड होता है। जो प्लानिंग की थी कहा पहले, वो क्या थी? फ्यूचर ओरिएंटेड थी, मतलब भविष्य से रिलेटेड थी, भविष्य के बारे में सोच के की थी। अब जब भविष्य के बारे में जो हमने नियोजन किया था उसी बेसिस पे हम क्या करते हैं, CONTROLLING करते हैं। लेकिन जो भी चेंजेस आते हैं व्यावसायिक वातावरण में, हम उसको क्या करते हैं, एक्सेप्ट करते हैं या उसको मान लेते हैं। लेकिन फिर भी हमारा आधार क्या होता है, जो प्लानिंग या नियोजन हमने किया था। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं जो नियंत्रण का आधार क्या होता है, नियोजन होता है। तो बच्चों को इस तरीके से आपने कुछ विशेषताओं को जाना। आइए अब हम जो है नियंत्रण की आवश्यकता या महत्व को जानते हैं कि नियंत्रण की आवश्यकता या महत्व क्यों है। मान लीजिए आप अपनी क्लास में हैं, आपको कह के गया गई हैं आपकी टीचर कि बच्चों आपको ये ये वर्क करना है, मैं अभी आती हूँ, मुझे कुछ काम है। आप क्या करते हैं वहाँ पे, जैसे ही टीचर क्लासरूम से बाहर जाती हैं आप लोग शोर मचाना शुरू कर देते हैं और अपने कार्य को व्यवस्थित रूप से नहीं करते या कार्य करना छोड़ देते हैं। लेकिन जैसे ही टीचर के आने की आहट होती है आती, आप लोग फिर से क्या करते हैं, एकदम डिसिप्लिन में आ जाते हैं और अपने कार्य को अच्छी तरीके से करने लगते हैं। तो यहाँ पे आप इस एग्जाम्पल से नियंत्रण को समझ सकते हैं।
आइए अब हम व्यावसायिक रूप से नियंत्रण को समझते हैं कि इसका क्या महत्व है। इसका पहला महत्व कहता है कि संगठनात्मक लक्ष्यों को पूरा करना, एकम्प्लिशिंग ऑर्गेनाइजेशनल गोल्स। जो नियंत्रण होता है वो एट द एंड क्या करता है, जो गोल्स डिसाइड किए गए हैं, उद्देश्य डिसाइड किया गया है, उसको प्राप्त करने में मदद करता है। दूसरा बिंदु कहता है प्रमापों की शुद्धता को जांचना, जजिंग एक्यूरेसी ऑफ स्टैंडर्ड्स। अब जो हमेशा नियंत्रण किए जाते हैं वो उसके लिए क्या करते हैं, पहले प्रमाप निश्चित किए जाते हैं, स्टैंडर्ड्स डिसाइड किए जाते हैं। तो जो नियंत्रण करने वाले लोग होते हैं वो लोग क्या करते हैं, पहले उन प्रमापों की शुद्धता की जांच करते हैं, क्या वो जो प्रमाप डिसाइड किए गए हैं वो प्राप्त किए जा सकते हैं कि केवल हवा हवा में प्रमाप डिसाइड कर दिए गए हैं। नहीं, ऐसे प्रमाप डिसाइडेड होने चाहिए या बताया जाना चाहिए जिनको पाया जा सके और जिनको समझा जा सके और जिसके बेसिस पे क्या हो सके, उन दोनों प्राप्त रिजल्ट्स के बीच क्या विचलन को जाना जा सके। तीसरा महत्व कुछ इस प्रकार है कि संसाधनों का कुशलतम उपयोग करना, making efficient use of resources. अब यहाँ पे जो ह्यूमन रिसोर्स है या हम कह सकते हैं मनुष्य है, वह एक ऐसा रिसोर्स है जिसके ऊपर कंट्रोल करना आवश्यक है। अभी तक हमने कौन-कौन से रिसोर्सेज पढ़े? Man, machine, material, money, method. देखिए बच्चों, इन पांचों पर जो है, पांच में से चार लोगों पर, किसको छोड़कर, मैन को छोड़कर इन चीज़ों पर कंट्रोल किया जा सकता है। सबसे कठिन कार्य क्या होता है, इस मैन पर कंट्रोल करना, क्योंकि जो व्यक्ति होते हैं उनके पास मस्तिष्क होता है, उनके पास अपना ज्ञान होता है, अपनी कुशलता होती है, अपना एक्सपीरियंस होता है। तो उनको क्या करना है, उन पर नियंत्रण रखना बहुत इम्पॉर्टेंट होता है या महत्वपूर्ण होता है। मैन पावर पर कंट्रोल रखने के साथ साथ क्या करना है, हम जो बाकी बचे हुए चार जो मैंने बताया, machine, material, method and money, इन पर भी कंट्रोल रखना बहुत ज़रूरी होता है, जो कि नियंत्रण का एक पार्ट होता है। इसके बाद चौथा पॉइंट आता है कर्मचारी अभिप्रेरण में सुधार, यानी इम्प्रूविंग एम्प्लॉयज़ मोटिवेशन। अब देखिए, जब व्यक्तियों को यह पता होगा कि हमारे कार्य को क्या किया जा रहा है, नोट डाउन किया जा रहा है, हमारी प्रगति, हमारे कार्य करने के तरीकों को नोट डाउन किया जा रहा है और इससे जो परिणाम निकाले जाएंगे उसके अनुसार कंपनी में उनका प्रमोशन हो सकता है, उसके अलावा उनकी जो वाहवाही भी हो सकती है या उनके बारे में डिस्कशंस हो सकते हैं, उनको अप्रिशिएट किया जा सकता है, ये सारी चीज़ें हो सकती हैं। तो उस स्थिति में क्या होगा, कर्मचारी जो होगा अभिप्रेरित हो जाएगा और उसके कार्य में अपने आप सुधार हो जाएगा।
पांचवा बिंदु आता है व्यवस्था एवं अनुशासन सुनिश्चित करना, इंश्योर ऑर्डर एंड डिसिप्लिन। देखिए बच्चों, हमने कई बार देखा है कि विदाउट कंट्रोल क्या-क्या चीज़ें होती हैं। एम्प्लॉयज़ क्या करने लगते हैं, काम चोरी करने लगते हैं, एब्सेंटीज़ यानी अपने काम पर नहीं आते हैं ज़्यादातर, या किसी कार्य को टाल देते हैं। ये सारी जो स्थितियाँ उत्पन्न होती हैं इन पर क्या हो जाएगा, कंट्रोल हो जाएगा। और किसी कार्य को करने के लिए जो विधि डिसाइड की गई है या मानी गई है उसी ऑर्डर फॉर्म में उस कार्य को पूरा किया जाएगा। उसके बाद आती है बात छठवीं, समन्वय स्थापित करने में सहायक यानी फैसिलिटेटिंग कोऑर्डिनेशन इन सक्सेस। इसमें क्या होता है, जैसे कि आप जानते हैं एक फर्म या उपक्रम में एक विभाग नहीं होता कोई या एक व्यक्ति काम नहीं करता, उसमें क्या होते हैं, कई विभाग होते हैं और एक छत के नीचे कई व्यक्ति कार्य करते हैं। तो उन सभी व्यक्तियों के बीच तालमेल होना बहुत ज़रूरी है। नियंत्रण ही यह मुख्य कार्य करता है कि उन सभी के बीच में वो कोऑर्डिनेशन बना कर रखता है ताकि जो ऑब्जेक्टिव डिसाइड किया गया है उसको प्राप्त किया जा सके। उसके बाद बात आती है त्रुटियों को न्यूनतम करना यानी मिनिमाइजेशन ऑफ एरर्स। अब कैसे मिनिमाइज करेंगे या कम करेंगे? बार बार कार्य की पुनरावृत्ति ना हो इसके लिए क्या किया जाएगा, उन कार्यों की त्रुटियों को निकाला जाएगा, उन त्रुटियों को क्या किया जाएगा, सुधारा जाएगा और उन प्रॉब्लम्स के लिए सॉल्यूशंस फाइंड आउट किए जाएंगे। तो यहाँ पे क्या होगा, त्रुटियों को सुधार कर या उनकी न्यूनतम, उनको उनकी जो संख्या है उनको न्यूनतम कर दिया जाएगा और पुनरावृत्ति की जो समस्या होती है उसको भी कम कर दिया जाएगा। इसके बाद अंतिम बिंदु आता है जोखिम से सुरक्षा। यहाँ पे क्या होगा, जो नियंत्रण होता है, जैसे कि फर्म में आप जानते हैं कि बहुत सारे लोग होते हैं तो डिस्प्यूट हो सकता है, ग्रीवियंस हो सकता है, उनके बीच तालमेल ख़राब हो सकता है, लड़ाई झगड़े की संभावना उत्पन्न हो सकती है। तो इन चीज़ों से भी बचाव करते हैं। साथ ही मशीनों पर कंट्रोल, उनको बार-बार चेक करना, कार्य की गतिविधि पर कंट्रोल जिससे कि लॉस ना हो, इन सारी चीज़ों से जिस तरह की भी जोखिम आ सकते हैं उन जोखिम को क्या कर लिया जाता है, उसको सुरक्षित कर लिया जाता है, उन पर कंट्रोल कर लिया जाता है। तो इससे बच्चों हमने क्या समझा, नियंत्रण का व्यावसायिक रूप से क्या महत्व है या प्रबंध का जो पांचवा कार्य है उसका व्यावसायिक रूप से क्या महत्व है। बच्चों आइए अब हम नियंत्रण की सीमाओं को जानेंगे कि नियंत्रण की क्या-क्या लिमिटेशंस हैं। पहली जो लिमिटेशन है वो है बाहरी परिस्थितियों अथवा बाहरी कारणों पर नियंत्रण नहीं हो सकता।
आंतरिक कारणों पर तो नियंत्रण रखा जा सकता है कि किस कारण से, मान लीजिए रिसोर्सेज नहीं है, उस वजह से हो सकता है, रिसोर्सेज यानी संसाधन, संसाधन नहीं है, मान लीजिए उस वजह से क्या है डेविएशंस आ रहे हैं या विचलन आ रहे हैं, तो उन पर कंट्रोल रखा जा सकता है। या हो सकता है कि जो एम्प्लॉयज़ हैं या कर्मचारी हैं वो बहुत एब्सेंट रहते हैं या उनमें अभिप्रेरण की कमी है, इन सारी चीज़ों पर क्या किया जा सकता है, कंट्रोल रखा जा सकता है। लेकिन जो है आंतरिक कारणों के अलावा जो बाह्य कारण हैं उन पर क्या कंट्रोल नहीं रखा जा सकता। अब ये बाह्य कारण कौन-कौन से हो सकते हैं? बाह्य कारण इस तरीके से हो सकते हैं कि जो सरकारी नीतियाँ बनती हैं या उनमें जो चेंजेस आते हैं उन पर कंट्रोल रखना मुश्किल है। बाज़ार में उथल-पुथल होती है उस पर कंट्रोल रखना मुश्किल है। मुद्रा का अवमूल्यन होता है उस पर कंट्रोल रखना मुश्किल है। या आयात या निर्यात की नीतियों में कुछ परिवर्तन आते हैं उन पर कंट्रोल रखना जो है मुश्किल होता है। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि जो बाहरी कारण हैं उन पर नियंत्रण नहीं रखा जा सकता। इसके बाद दूसरा आता है व्यक्तिगत उत्तरदायित्व के निर्धारण में कठिनाई, यानी difficulty in determining personal responsibilities. अब क्या होता है प्रबंध में, क्या होता है कि गैर व्यावसायिक तौर पर हम देखें तो प्रबंध में जो है कई व्यक्तियों को बहुत सारे कार्य दिए जाते हैं। अब कोई भी कार्य कोई व्यक्ति अकेला नहीं कर सकता, उसको एक सामूहिक तौर पर कराया जाता है और एक व्यक्ति के पास एक कार्य नहीं होता, उसके पास कई कार्य होते हैं। तो इस स्थिति पर क्या होता है कि यदि कोई त्रुटि उत्पन्न होती है तो उस त्रुटि के लिए कौन जिम्मेदार है यह पता करना बहुत मुश्किल हो जाता है, जो कि ये दूसरा स्टेटमेंट बता रहा है आपको। तीसरा स्टेटमेंट कहता है कि प्रमापों के निर्धारण में कठिनाई, यानी difficulty in determining the standards. अब देखिए, प्रमाप निर्धारित करना किस तरीके से प्रमाप निर्धारित कर सकते हैं, भौतिक रूप से तो कर सकते हैं या मॉनेटरी रूप से या फाइनेंशियल रूप से कर सकते हैं, लेकिन अगर व्यक्ति के या एम्प्लॉयज़ जो वहाँ काम कर रहे हैं वो कितने समर्पण भाव से करेंगे, क्या इसको स्टैंडर्डाइज या प्रमापित किया जा सकता है? नहीं। या वो कितने अभिप्रेरित होंगे, क्या इसको स्थान जो है हम स्टैंडर्डाइज कर सकते हैं? नहीं। या फिर वो कितने अपने कार्य के प्रति कितने ईमानदार हैं, क्या हम इसको स्टैंडर्डाइज कर सकते हैं? ये भी नहीं कर सकते। तो इन चीज़ों का जो है स्टैंडर्डाइजेशन या प्रमापीकरण मुश्किल हो जाता है। उसके बाद चौथा बिंदु या चौथा पॉइंट आप देख रहे हैं, उसके अनुसार नियंत्रण लागत की समस्या, कॉस्ट ऑफ कंट्रोल। देखिए, जो CONTROLLING प्रोसेस है वो अपने आप में कभी-कभी क्या होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा कॉस्ट को कंज्यूम कर लेती है। इस स्थिति में कई फर्म्स ऐसे भी हैं जो इन CONTROLLING के प्रोसेस को नहीं करना चाहती।
चूँकि यह एक मैनेजमेंट का इम्पोर्टेंट फ़ंक्शन है तो इसे बहुत ज़रूरी विधियों में या बहुत ज़रूरी जहाँ कार्य चल रहे हैं, वहीं अप्लाई किया जाता है ताकि कॉस्ट को रिड्यूस किया जा सके। उसके बाद जो पांचवा बिंदु आता है, वो कहता है कि कर्मचारियों द्वारा विरोध, रेजिस्टेंस फ्रॉम एम्प्लॉयज़। अब देखिए, अब लोगों को पता है कि उन पर कंट्रोल रखा जा रहा है, तो कोई भी व्यक्ति जब चाहेगा कि उन पर कंट्रोल रखा जा रहा है तो वो इस चीज़ को क्या करेगा, उनका विरोध करेगा। अब आप देखते ही होंगे आपकी क्लास टीचर जो बहुत स्ट्रिक्ट होती होंगी, जो आपको कहते होंगे नहीं आपको ये वर्क करके ही लाना है, तो आप उनसे थोड़ा चिढ़ते होंगे ना, ये तो स्वाभाविक रूप से होता है। तो उसी तरीके से हम व्यावसायिक रूप से देखें तो अगर व्यक्तियों पर बहुत कंट्रोल रखा जाएगा तो वह इस चीज़ का विरोध करेंगे, जो कि इसका पांचवा बिंदु कहता है। आगे हम महत्व को जानने के बाद इसके आगे आइए हम कमेंट पे चर्चा करते हैं कि नियंत्रण और नियोजन में क्या संबंध है। जो नियंत्रण है और नियोजन है, दोनों ही एक सिक्के के दो पहलू हैं। दोनों को एक दूसरे के बिना न सोचा जा सकता है न देखा जा सकता है। क्योंकि आप सोचिए, अगर कोई कार्य को करने के लिए प्लानिंग नहीं की जाएगी तो उसके ऊपर कंट्रोल किस बेसिस पे रखा जाएगा। कहने का मतलब है अगर कोई उद्देश्य को प्राप्त करना है उसके लिए नियोजन ही नहीं किया जाएगा, उसके लिए कोई स्टैंडर्ड्स या प्रमाप ही नहीं तैयार किए जाएँगे, तो जो नियंत्रण होगा किस बेसिस पे होगा, ये तो इम्पॉसिबल हो जाएगा। तो इसीलिए सर ई एफ एल बीच ने कहा है कि नियोजन एवं नियंत्रण निश्चित रूप से एक दूसरे से जुड़े हैं, नियंत्रण नियोजन का दूसरा पक्ष है। आइए इस स्टेटमेंट के बाद इस स्टेटमेंट को हम दो भागों में समझते हैं कि यह क्या कहता है। पहला स्टेटमेंट कहता है कि नियोजन एवं नियंत्रण एक दूसरे पर निर्भर करते हैं और दूसरा स्टेटमेंट कहता है कि नियोजन एवं नियंत्रण में विभिन्नता। इन दोनों स्टेटमेंट्स को हम अलग-अलग तरीके से समझेंगे और स्टेप बाय स्टेप समझेंगे। आइए पहला स्टेटमेंट समझते हैं। पहला स्टेटमेंट है नियोजन एवं नियंत्रण एक दूसरे पर निर्भरता। इसका पहला बिंदु कहता है नियोजन नियंत्रण के अभाव में अर्थहीन है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि नियोजन और नियंत्रण दोनों को ही एक सिक्के के दो पहलू मानने चाहिए, इन दोनों के बिना भी कोई भी कार्य पॉसिबल नहीं है। तो जैसे आपको स्क्रीन में ये पहला पॉइंट दिख रहा है कि नियोजन नियंत्रण के अभाव में अर्थहीन है। इस स्टेटमेंट को हम इस तरीके से समझ सकते हैं कि प्लान किया गया है कोई कार्य, लेकिन वहाँ पे नियंत्रण नहीं है, तो आप सोचिए क्या होगा।
आप किसी ऑफिस की कल्पना कीजिए, वहाँ जिस दिन बॉस नहीं आता है उस दिन उसके माहौल को आप सोचिए किस तरह होता है। वहाँ सब बड़े बिंदास होते हैं, कोई कंट्रोल नहीं होता, किसी को जाने से पहले दिन भर की कार्य कितना हुआ है, क्या कार्य किया है, रिपोर्ट नहीं करना है। उस समय उस ऑफिस का वातावरण सोचिए कि वहाँ पे कितना हर्षोल्लास का वातावरण है, लेकिन क्या ये ऑर्गेनाइजेशन यानी संगठन के उद्देश्य की प्राप्ति की ओर अग्रसर है? नहीं। तो ऐसी ही स्थिति उत्पन्न होती है कि जब नियोजन होने के बाद नियंत्रण नहीं होता, वहाँ कामचोरी जैसी भावना आ जाती है और कार्यों को टालने जैसी भावना उत्पन्न हो जाती है। तो इसलिए कहा गया है कि नियोजन एवं नियंत्रण एक दूसरे पर निर्भर करते हैं। दूसरा बिंदु कहता है कि नियंत्रण नियोजन के अभाव में अंधा है। अब वो किस प्रकार अंधा है? अगर नियोजन ही नहीं होगा तो नियंत्रण किस चीज़ का किया जाएगा? कोई स्टैंडर्ड्स बने ही नहीं है, कोई प्रमाप तैयार ही नहीं किए जाए गए हैं, तो किस बेसिस पे जो एंड रिजल्ट्स या अंतिम जो है रिजल्ट्स निकले हैं उनको क्या किया जाएगा, उनको उनके बीच कंपैरिजन किया जाएगा, उनको उनके बीच जो डेविएशन है उसको या विचलन है उसको किस तरीके से निकाला जाएगा। तो इस तरीके से ये दूसरा बिंदु भी स्पष्ट होता है कि जो नियंत्रण है वो नियोजन के अभाव में अंधा हो जाता है। इन दोनों स्टेटमेंट्स को हम और क्लियर इस डायग्राम से कर सकते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं, एक तरफ नियोजन है, दूसरी तरफ कार्यवाही है और तीसरी तरफ नियंत्रण है। यहाँ पे जो डायग्राम बना है वह दिखाता है कि नियोजन जो है नियंत्रण से किस तरह कोरिलेट कर रहा है और नियंत्रण जो है नियोजन से किस तरह कोरिलेट कर रहा है और दोनों के लिए कार्यवाही कितनी ज़रूरी है। अब पहले स्टेटमेंट यानी नियोजन एवं नियंत्रण एक दूसरे पर निर्भरता को जानने के बाद आइए दूसरे स्टेटमेंट को समझते हैं। दूसरा स्टेटमेंट कहता है कि नियोजन एवं नियंत्रण में विभिन्नता। अब इनके बीच क्या डिफरेंस है? पहला डिफरेंस कहता है कि नियोजन आगे देखना जबकि नियंत्रण पीछे देखना है। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि जो नियोजन होता है भविष्य पर आधारित होता है और जो नियंत्रण होता है भविष्य के द्वारा जो भी रिजल्ट्स डिसाइडेड किए गए थे या सोचे गए थे उन रिजल्ट्स का क्या करना है, मूल्यांकन करता है। तो क्या हुआ इस इस बेसिस पे कि नियोजन जो है वो आगे देखता है और नियंत्रण क्या देखता है, पीछे देखता है। लेकिन इसको हम उल्टा कर दे तो कि नियोजन जो है पीछे देखने की क्रिया है और नियंत्रण जो है आगे देखने की क्रिया है। इसको कैसे समझ सकते हैं?
नियोजन में इस स्थिति में क्या होगा कि जो पूर्व अनुमान लगाए गए थे या उस समय जो परिस्थितियाँ थी उस बेसिस पे नियोजन किया गया था और एक्सपेक्टेड रिजल्ट्स जो थे या हम मान सकते हैं जो रिजल्ट हम चाह रहे थे वो डिसाइड किए गए थे। अब क्या हो रहा है, नियंत्रण आगे देखने की प्रक्रिया है। यहाँ पे क्या कर रहा है, नियंत्रण जो है जो रिजल्ट्स पहले से डिसाइड किए थे उसको पीछे देख तो रहा है, लेकिन उन रिजल्ट्स को क्यों नहीं पाया गया, उसमें क्या सुधार कार्य किए जा सकते हैं, इस रूप में वो क्या कर रहा है, आगे देख रहा है। तो इस तरीके से हम इस स्टेटमेंट को समझ सकते हैं। दूसरा बिंदु कह रहा है कि नियोजन प्रबंधकीय प्रक्रिया का पहला कार्य है और नियंत्रण अंतिम कार्य है। जैसे कि आपने प्रबंधकीय कार्य को जाना है कि नियोजन पहला कार्य है और उसी चक्र में जो नियंत्रण है वो अंतिम कार्य है, और उसके मध्य जो हमने जाना है ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग, ये जो बीच के कार्य हैं। तो पहला कार्य क्या हो गया, नियोजन हुआ, और अंतिम कार्य क्या हुआ, नियंत्रण हुआ। तीसरा और अंतिम बिंदु इसका कहता है कि जो नियोजन होता है वह आदेशात्मक होता है और नियंत्रण जो होता है मूल्यांकन होता है। बच्चों ये तो बट ऑब्वियस है, नियोजन में क्या किया गया, प्लानिंग की गई कि किस तरीके से किसी भी ऑर्गेनाइजेशनल गोल्स को या संगठन के उद्देश्य को पाया जाएगा। उसके लिए क्या किया गया, संगठन को जो संगठन का स्वरूप डिसाइड किया गया, वहाँ पे पद बनाए गए, पद में पदाधिकारियों को नियुक्त किया गया, उनको डायरेक्शन दिया गया कि भाई आपको इस तरीके से कार्य करना है। अब क्या हुआ, ये पूरी प्रोसेस आदेश के अनुसार यानी नियोजित जो प्लान था उसके अनुसार आदेश देकर किया गया। तो स्पष्ट हुआ कि जो नियोजन है वो आदेशात्मक कार्य है और नियंत्रण जो है वो मूल्यांकन प्रक्रिया हो गई, क्योंकि नियोजन के समय हमने जो ऑब्जेक्टिव डिसाइड किया था कि नहीं दस टन हमको इस साल क्या करना है, प्रोडक्शन करना है, लेकिन प्रोडक्शन क्या हुआ, मान लीजिए आठ टन, तो उस स्थिति में क्या होगा, इन दोनों के बीच दो जो डेविएशन आया या विचलन आया दो टन का, वहाँ पे क्या हुआ, मूल्यांकन हुआ। और ये किन कारणों से हो रहा है, इसको किस तरीके से सुधारा जा सकता है कि आगे ऐसी स्थिति उत्पन्न न हो, ये सारी चीज़ें किस में होंगी, नियंत्रण में। तो बच्चों इस तरीके से नियंत्रण एवं नियोजन में संबंध को हमने अच्छी तरीके से जाना।